सो गाइस जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया था कि अगर आपके साथ किसी भी तरीके का ऑनलाइन फ्रॉड होता है तो गाइस आपको फ्रॉड हुआ पैसा वापस मिल सकता है। एंड गाइस मैं ये ऐसा ही नहीं बता रहा हूँ, मैंने लास्ट वीडियो पे पूरा प्रूफ भी आप लोगों को दिया था। कोलकाता पे रहने वाले रणवीर शर्मा जी के साथ सिक्सटी थाउजेंड का फ्रॉड हुआ था एंड हम दोनों ने मिलके national cyber crime reporting portal पर यहाँ पर हम लोगों ने कंप्लेन किया था एंड कंप्लेन करने के 24 आवर्स के अंदर ही उनका फ्रॉड हुआ पैसा उनको वापस मिल गया। सो, आज के इस वीडियो में वही मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि कैसे आपको यहाँ पर कंप्लेन रजिस्टर करना है, ठीक है। सो, मैं यहाँ पर कंप्यूटर पे कर रहा हूँ, जो चीज़ें कंप्यूटर पे कर रहा हूँ वही सेम चीज़ें आपको एंड्रॉयड फ़ोन में करना है, ठीक है। एंड गाइस कंप्लेन करना तो बहुत ही सिंपल है, आप लोग वीडियो को देख के भी कंप्लेन कर दोगे, लेकिन कंप्लेन करने के बाद भी और भी बहुत सारे प्रोसेस है। अगर आप पूरा कंप्लीटली वो प्रोसेस करते हो तो मैं हंड्रेड परसेंट आप लोगों को बता सकता हूँ कि आपका फ्रॉड हुआ पैसा आपको वापस मिल जाएगा। तो सबसे पहले क्या करना है, आपके पास जो एंड्रॉयड फ़ोन है उस पर क्रोम ब्राउज़र है, उसे खोलना है। क्रोम ब्राउज़र को खोलने के बाद आपको टाइप करना है cyber crime dot G O V dot in, ठीक है। इसे खोलने के बाद आपको ये वाला होम पेज आएगा, national cyber crime reporting portal. And यहाँ पर आप लोग देख सकते हो एक हेल्पलाइन नंबर भी दिया है, यानी कि आप डायरेक्ट हेल्पलाइन नंबर पर कॉल करके अपना कंप्लेन रजिस्टर कर सकते हो। लेकिन अगर आप हेल्पलाइन नंबर पर कॉल करके कंप्लेन रजिस्टर करते हो तो आपका केस को इतना सीरियसली नहीं लिया जाएगा, क्योंकि कॉल पर आप सिर्फ डिटेल्स ही शेयर कर सकते हो, ठीक है, आप कुछ प्रूफ शेयर नहीं कर सकते हो। सो, यहाँ पर रिपोर्ट करने से पहले आप लोगों को ये बताना चाहता हूँ कि आपके साथ जिसने भी फ्रॉड किया है उसका नंबर, ईमेल आईडी या फिर अकाउंट से पैसा कटा हुआ, मैसेज का स्क्रीनशॉट, जितने भी प्रूफ है ये सारे प्रूफ आपको इकट्ठा करना है। इकट्ठा करने के बाद आपको यहाँ पर आना है। सो, यहाँ पर आने के बाद अगर आप एक ह्यूमन हो या फिर किसी चाइल्ड के साथ कुछ फ्रॉड हुआ है तो आपको क्या करना है, यहाँ पर देखिए पहले वाला ऑप्शन है report human child related crime, ठीक है। अगर आप चाइल्ड एंड ह्यूमन नहीं हो तो आपको क्या करना है, report cyber crime पे आपको जाना है। यहाँ पर जाने के बाद प्रोसेस थोड़ा सा सिंपल ही है प्रोसेस, लेकिन कुछ चीज़ें आप लोगों को क्लियर तरीके से करना होगा। सो इसीलिए रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि वीडियो को स्किप मत कर देना, एक बार वीडियो को पूरा देखना, क्या पता पाँच दस मिनट इस वीडियो को देखने के बाद आपका फ्रॉड हुआ पैसा आपको वापस मिल जाए। तो यहाँ पर report cyber crime पे आने के बाद यहाँ पर कुछ डिस्क्रिप्शन दिया है, अगर आपको पढ़ना है तो आप पढ़ सकते हो। सो सिंपली हम लोग चलते हैं फाइल ए कंप्लेन, ठीक है। एंड यहाँ पर और एक डिस्क्रिप्शन दिया है, आप लोग इस चीज़ को जरूर पढ़ना कंप्लेन करने से पहले। उसके बाद इसको I accept आपको करना है। I accept करने के बाद एक्चुअली क्या है, यहाँ पर जैसे आप साइबर क्राइम पे यहाँ पर अपना कंप्लेन रजिस्टर करते हो, रजिस्टर करने के बाद आपका जो कंप्लेन है वो लाइव स्टेटस आप यहाँ पर चेक कर सकते हो कि आपका जो कंप्लेन है कहाँ तक पहुँचा है, सब कुछ डिटेल्स चेक कर सकते हो। मैं क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पर देखिए, मान लो अगर आपने पहले ही कंप्लेन किया है तो यहाँ पर सिंपली इसका एक लॉगिन आईडी होगा, login ID, mobile number, OTP and ये कैप्चर डाल के आपको सबमिट करना है। उसके बाद आप अपना कंप्लेन का लाइव स्टेटस चेक कर सकते हो, ठीक है। तो अभी हम लोग फर्स्ट टाइम कंप्लेन कर रहे हैं, यानी कि हम लोग न्यू यूजर है। तो उसके लिए क्या करना है, click here for new user आप लोगों को जो दिखाई दे रहा है यहाँ पर आपको क्लिक करना है। एंड क्लिक करने के बाद सब वही डिटेल्स आपको यहाँ पर भरना है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, स्टेट सेलेक्ट करना है, ठीक है, जो भी आपका स्टेट है। उसके बाद आपको यहाँ पर अपना नाम टाइप करना है, वो आपका लॉगिन आईडी होगा, ठीक है। तो सिंपली यहाँ पर मैं जस्ट आप लोगों को दिखाने के लिए कर रहा हूँ, मैं कोई कंप्लेन रजिस्टर नहीं कर रहा हूँ, लेकिन जैसे कंप्लेन करना है सेम टू सेम ऐसे ही आप लोगों को बताने वाला हूँ। सो यहाँ पर सिंपली मैं टेस्ट लिख रहा हूँ एंड जो मेरा मोबाइल नंबर है वो नंबर मैं यहाँ पर डाल रहा हूँ। एंड सबसे इंपॉर्टेंट, आपके फ़ोन में जो नंबर है वही नंबर आपको यहाँ पर देना है, क्योंकि आपको एक ओटीपी आएगा, वही ओटीपी डालने के बाद ही आपका यहाँ से कंप्लेन रजिस्टर करना स्टार्ट होगा, ठीक है। तो ओटीपी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर मोबाइल नंबर आपको डालना है, उसके बाद गेट ओटीपी पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप गेट ओटीपी पे क्लिक करते हो, मोबाइल नंबर डालने के बाद आपके उसी नंबर पर एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी आपको यहाँ पर डालना है। उसके बाद नीचे एक कैप्चर दिखाई दे रहा है capital letter and small letter पे, जो जैसे दिखा रहा है सेम टू सेम वैसा ही डालना है। उसके बाद आपको यहाँ पर सबमिट कर देना है। सबमिट करने के बाद यहाँ पर देखिए दो तीन पेज खुल के आएगा, आपसे कुछ डिटेल्स पूछा जाएगा, वो डिटेल्स आपको यहाँ पर फिल करना है। तो सबसे पहले आपका यहाँ पर लॉगिन आईडी ऑलरेडी आ जाता है, या टाइटल आपको सिलेक्ट करना है, मिस्टर हो या फिर आप मिसेस हो। उसके बाद आपको यहाँ पर नेम डालना है, जो भी आपका रियल नेम है वही नेम आपको डालना है। एंड यहाँ पर आपको अपना डेट ऑफ बर्थ डालना है, ठीक है। तो डेट ऑफ बर्थ पे क्लिक करके आप अपना डेट ऑफ बर्थ डाल दीजिए, जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ है। उसके बाद यहाँ पर आपको जेंडर सेलेक्ट करना है, मेल हो या फिर फीमेल हो। उसके बाद आपको यहाँ पर अपना एक ईमेल आईडी डालना है, ठीक है। ईमेल आईडी डालने के बाद आपको यहाँ पर फादर या फिर मादर किसी एक का नाम देना है, जिसका भी आप देना चाहते हो। यहाँ पर फादर सेलेक्ट कर कर यहाँ पर आपको फादर का नाम डालना है। उसके बाद यहाँ पर देखिए कंट्री इंडिया ऑलरेडी आ जाता है, स्टेट आपने ऑलरेडी सिलेक्ट किया था वो भी यहाँ पर ऑटोमेटिक आ जाता है। डिस्ट्रिक्ट आपको सिलेक्ट करना है, जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट है। एंड उसके बाद यहाँ पर पुलिस स्टेशन, यानी कि आपके डिस्ट्रिक्ट पर कौन सा पुलिस स्टेशन सबसे सामने पड़ता है वो पुलिस स्टेशन आपको यहाँ पर डालना है। उसके बाद यहाँ पर आपको पिन कोड डाल देना है, जो भी आपका पिन कोड है। उसके बाद यहाँ पर आपको house number, street name, colony and village आपको यहाँ पर डाल देना है। सिंपली डालने के बाद आपको यहाँ पर सेव एंड कंटिन्यू पे आपको क्लिक कर देना है।
उसके बाद जैसे आप सेव एंड कंटिन्यू में क्लिक करते हो और एक पेज खुल के आएगा, यहाँ पर भी आपको कुछ डिटेल्स देना है। सबसे पहले तो कैटेगरी ऑफ कंप्लेन आपको सिलेक्ट करना है, यानी कि किस तरीके से आपके साथ फ्रॉड हुआ है। अगर आपके साथ ऑनलाइन फ्रॉड हुआ है तो online and social media related crime पे क्लिक करना है। एंड यहाँ पर और एक सब कैटेगरी ऑफ कंप्लेन आपको सिलेक्ट करना है। तो यहाँ पर सिंपली मैं ऑनलाइन जॉब फ्रॉड सिलेक्ट कर रहा हूँ आप लोगों को दिखाने के लिए। एंड ये सबसे इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर आप लोग देख रहे हो ये सबसे इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर एक्चुअली आपको डेट डालना है, जो डेट पे आपके साथ फ्रॉड हुआ है वही डेट आपको डालना है। एंड अगर आपको टाइमिंग पता है तो यहाँ पर आप कितने बजे वो डाल सकते हो एंड मिनट आपको डालना है, उसके बाद एम या फिर पीएम। अगर आपको टाइमिंग पता है तो आप डाल सकते हो, अगर आपको टाइमिंग पता नहीं है तो नहीं डालने से भी चलेगा, ठीक है। तो सिंपल यहाँ पर मैं डेट डाल देता हूँ कुछ भी। एंड यहाँ पर is there any delay in reporting, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यानी कि एक हफ्ता पहले आपके साथ फ्रॉड हुआ है एंड एक हफ्ते के बाद आप यहाँ पर कंप्लेन रजिस्टर कर रहे हो तो आप डिले हो। अगर आप डिले हो तो आपको येस पे क्लिक करना है। येस पे क्लिक करने के बाद reason for delay in reporting वाला ऑप्शन आएगा, तो यहाँ पर आपको रीजन देना है किस वजह से आप डिले हो, ठीक है। तो मैं अभी तो सिंपल इसको नो कर देता हूँ, अगर नो करोगे तो नहीं आएगा। एंड यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है कि कहाँ से आपके साथ फ्रॉड हुआ, आपको ईमेल आया था या फिर फेसबुक से फ्रॉड हुआ था, इंस्टाग्राम, स्नैपचैट, बहुत सारे आप लोग यहाँ पर देख सकते हो। अगर यहाँ पर है तो क्लिक करना है, अगर नहीं है तो आधार पे क्लिक कर देना है, ठीक है। तो मैं सिंपली ईमेल पे कर देता हूँ आप लोगों को दिखाने के लिए। उसके बाद जैसे आप ईमेल पे क्लिक करोगे यहाँ पर आपको उसका ईमेल आईडी देना है स्कैमर का, जिस ईमेल से आपको ईमेल आता है वही ईमेल आईडी आपको देना है। अगर व्हाट्सअप से हुआ है तो व्हाट्सअप नंबर देना है, अगर इंस्टाग्राम से हो तो इंस्टाग्राम आईडी, फेसबुक से हुआ तो फेसबुक आईडी, ठीक है, स्कैमर का। उसके बाद यहाँ पर चूज फाइल बोल के आ रहा है, यानी कि जिस तरीके से भी आपके साथ फ्रॉड हुआ है, चाहे व्हाट्सअप से हो, चाहे आपको मैसेज आया है, उसके बाद आपके बैंक से पैसा काटा है, उसका जितने भी आपके पास प्रूफ है सबका स्क्रीनशॉट लेना है एंड चूज ए फाइल पे क्लिक करना है। चूज फाइल पे जैसे आप क्लिक करोगे गैलरी खुल के आएगा, आप एक एक फोटो यहाँ पर अपलोड कर सकते हो। और भी फोटो अपलोड करना चाहते हो तो ऐड का जो ऑप्शन है यहाँ पर ऐड पे क्लिक करके आप जितना चाहे यहाँ पर फोटो डाल सकते हो। उसके बाद ये डिस्क्रिप्शन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर डिस्क्रिप्शन आपको पूरा डिटेल्स में लिखना है ताकि जो भी ऑफिसर आपका इस कंप्लेन को चेक कर रहा है उसे अच्छे से पता चल पाए कि किस तरीके से आपके साथ फ्रॉड हुआ है। तो आप यहाँ पर डिटेल से फिल कर देना जितना आपको आता है, ठीक है। उसके बाद save as drive and next पे आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पर स्कैमर का भी आपको कुछ डिटेल्स यहाँ पर देना है, ठीक है। जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हो सस्पेक्ट नेम, अगर आपको सस्पेक्ट का नेम पता है तो आप सस्पेक्ट नेम पर उसका नाम डाल सकते हो, अगर पता नहीं है तो आप मत डालना। एंड अगर आपके पास उसका कुछ भी डॉक्यूमेंट्स है, बैंक अकाउंट नंबर या फिर driving licence, email ID, government issue card, mobile number, PAN card, voter ID, कुछ भी अगर आपके पास इसका डिटेल्स है तो आपको यहाँ पर डालना है, ठीक है। अगर है तो डाल देना, अगर नहीं है तो मत डालना, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद अगर है तो अगर आप सिलेक्ट करते हो, अगर आपके पास मान लो उसका ड्राइविंग लाइसेंस है, ईमेल आईडी है, तो आप सिंपल यहाँ पर डाल सकते हो। अगर मोबाइल नंबर क्लिक करोगे तो यहाँ पर क्या करना है, आपको उसका मोबाइल नंबर देना है, ठीक है। अगर मोबाइल नंबर की जगह अगर मान लो आपके पास उस, उस स्कैमर का ड्राइविंग लाइसेंस है तो यहाँ पर क्या करना है, ड्राइविंग लाइसेंस नंबर देना है एंड उसके बाद यहाँ पर उसका ड्राइविंग लाइसेंस का एक फ़ोटो अपलोड करना है। Do you want to share address of suspect, अगर आप शेयर करना चाहते हो उसका एड्रेस तो यहाँ पर येस कर देना है। यहाँ पर उसका पूरा एड्रेस देना है स्कैमर का, अगर एड्रेस है, अगर नहीं है तो नो पे क्लिक कर देना है, ठीक है। तो उसके बाद सिंपली सेव एंड नेक्स्ट पर आपको क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद ये आपका पूरा डिटेल्स आ जाता है। एक बार इसको अच्छे से चेक कर लेना, अगर सब कुछ डिटेल्स आपका सही है तो सेव एज प्रीव्यू पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद गाइस जैसे ही आप सेव एंड प्रीव्यू पे क्लिक करते हो आपको एक बार पूरा डिटेल्स दिखाएगा, वो पूरा डिटेल्स आपको चेक करना है जो जो आपने डिटेल्स दिया था। अगर सब कुछ सही है तभी आपको नीचे एक सबमिट का ऑप्शन मिलेगा, सबमिट करना है। अगर कुछ गलत है तो आप गलत इंफॉर्मेशन नहीं दे सकते, सब कुछ सही है तभी आपको सबमिट पे क्लिक करना है। सबमिट पे जैसे आप क्लिक करोगे उसके बाद आपको एक कंप्लेन नंबर दिया जाएगा, ठीक है। सो, इसके बाद ही सबसे इम्पोर्टेंट काम आपको करना है। काफ़ी सारे लोग सिर्फ कंप्लेन कर कर छोड़ देते हैं। उसके बाद आपको क्या करना है, कंप्लेन नंबर लेना है आपको एंड डायरेक्ट जाना है अपने बैंक पर। उसके बाद बैंक पर जाने के बाद बैंक मैनेजर को बताना है कि कैसे आपके साथ फ्रॉड हुआ था एंड किस डेट पे फ्रॉड हुआ था, एंड उस स्कैमर का अकाउंट डिटेल्स भी आपको देना है। सो, अगर आपको स्कैमर का अकाउंट डिटेल्स नहीं पता है तो आप सेटलमेंट में जाके चेक कीजिए, आपको डिटेल्स मिल जाएगा। उसके बाद वही आ, सारा डिटेल्स बैंक मैनेजर को देना है। उसके बाद बैंक मैनेजर क्या करता है, उस स्कैमर का अकाउंट डिटेल्स लेके वो चेक करता है कि सच में आपके अकाउंट से उस स्कैमर का अकाउंट पे पैसा गया था। अगर सच में आपके अकाउंट से उस स्कैमर के अकाउंट में पैसा गया है तो वो क्या करेगा, उस पैसे को होल्ड कर देगा। एंड सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ गाइस ध्यान से समझना, अगर स्कैमर ने आपके साथ फ्रॉड किया है, अगर उस फ्रॉड किया हुआ पैसा उसके अकाउंट में ही है, अगर उसने इस्तेमाल नहीं किया है तो बैंक मैनेजर क्या करेगा, उस अमाउंट को होल्ड कर देगा एंड 24 आवर्स से लेके 7 डेज के अंदर वो पैसा जिस अकाउंट से भी कटा था उस अकाउंट में रिटर्न कर देगा बैंक मैनेजर, ठीक है। अगर मान लो स्कैमर ने ऑलरेडी आपके पैसे को इस्तेमाल कर दिया, खर्च कर दिया, अगर उसके अकाउंट में पैसा नहीं है तो बैंक मैनेजर आपके पैसे को रिफंड नहीं कर पाएगा। तो बैंक मैनेजर सिर्फ इतना कर पाएगा कि उस अकाउंट को सीज कर देगा, उसके बाद स्कैमर उस अकाउंट का कभी भी इस्तेमाल नहीं कर पाएगा। सो गाइस अगर आपके साथ फ्रॉड हुआ है तो आप कंप्लेन कीजिए, आपका पैसा वापस आ जाएगा अगर स्कैमर ने इस्तेमाल नहीं किया है। अगर मान लो स्कैमर ने इस्तेमाल कर भी दिया है तब भी आपको कंप्लेन करना है, क्योंकि हमें स्कैमर को भी सबक सिखाना है ताकि वो किसी के साथ भी और स्कैम ना कर पाए। So thanks for watching this video. इस तरीके का स्कैम से आपको बच के रहना है। एंड मैं आप लोगों से और एक बार रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, आपके साथ चाहे किसी भी तरीके का फ्रॉड होता है आपको कंप्लेन करना है। तो thanks for watching this video. मैं मिलता हूँ आपको अगले वीडियो पे, तब तक के लिए जय हिंद।